हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका भाई, आपका दोस्त अजय। दोस्तों, काफ़ी दिनों से मैं P S two, P S P, V games के बारे में वीडियोस बना बना के थक चुका था, तो मैंने सोचा है कि इस बार क्यों ना कोई ऐसी गेम के बारे में वीडियो बनाऊं जिसे देखकर आप लोग कहें कि हाँ भाई, इस बार तूने बहुत ही बढ़िया वीडियो बनाई और बहुत ही बढ़िया हमें ये गेम लगी। तो मैंने सोचा कि इस बार क्यों ना किसी android गेम के बारे में ही वीडियो बनाई जाए। अभी कौन सी ये गेम है, इसका नाम तो वैसे आपको थंबनेल और टाइटल से पता चल ही गया होगा। टाइटल से अगर आप इस गेम का नाम पढ़ेंगे तो उसके बाद आप लोग कहेंगे, मतलब कि आप में से कुछ लोग तो कहेंगे कि भाई इस गेम को हम तो गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड करके खेल सकते हैं, तो उसमें आप क्यों ऐसे अलग से वीडियो बना रहे हो, इसको बनाने का क्या फ़ायदा। तो मैं आपको बता दूं कि भाई लोग गूगल प्ले स्टोर से तो आप इस गेम को डाउनलोड कर ही लेंगे, कोई बात नहीं, लेकिन इस वीडियो में जो मैं आपको बताने वाला हूं वो आपको वहां पर देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको इस गेम के अंदर ये दिखाने वाला हूं कि आप लोग इस गेम के अंदर अनलिमिटेड मनी कैसे अपने लिए ले सकते हैं, मतलब कि अनलिमिटेड मनी कैसे आप इस गेम के अंदर कर सकते हैं और उसी अनलिमिटेड मनी की हेल्प से आप लोग इस गेम के अंदर सारा कुछ किस तरह से अनलॉक कर सकते हैं। अभी सारा कुछ अनलॉक करने से मतलब मेरा ये है कि इस गेम के अंदर की सारे के सारे कॉस्ट्यूम्स को, सारे के सारे वेपन्स को, सारे के सारे व्हीकल्स को और कुल मिलाकर जो कुछ भी आपको इस गेम के अंदर लॉक्ड मिलता है तो आप उन सारी चीज़ों को किस तरह से अनलॉक कर सकते हैं, तो वो ही मैं आपको इस वीडियो में आज दिखाने वाला हूँ। वैसे दिखाना क्या है, बस जब आप गेम को ओपन करेंगे और मनी की हेल्प से आप सारा कुछ खुद ही अनलॉक कर पाएंगे। हाँ, लेकिन गेम को आपने इंस्टॉल कैसे करना है, कैसे उसका प्रोसेस है, वो मैं आपको अभी फटाफट से बता देता हूँ। तो मेरे जो भाई समझदार होंगे उनको तो पता ही होगा कि APK और OBB file को कैसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल किया जाता है, लेकिन अगर फिर भी किसी को नहीं पता मेरे भाई को, तो मैं आपको बता दूं कि भाई अभी की अभी आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम ग्रुप को जब आप ज्वाइन करेंगे, एक तो आपको वहीं पर गेम दिखेगी, मतलब समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर आपको गेम खेलनी है तो टेलीग्राम ग्रुप को आप मेरे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा और ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा कि भाई मैं आपकी ये वाली वीडियो देख के आया हूँ, मुझे गेम भी चाहिए और उसका प्रोसेस भी चाहिए, इंस्टॉलेशन प्रोसेस भी, कि कैसे मैं उसको इंस्टॉल करूँ, तो वहीं पर आपको मैं रिप्लाई कर दूंगा। इसके अलावा अगर आप YouTube पर बार बार मुझसे कुछ भी पूछेंगे, कुछ भी मांगेंगे, तो मैं आपकी उस रिक्वेस्ट को पूरा नहीं कर पाऊंगा। तो इससे अच्छा आपके लिए यही होगा कि आप अभी के अभी मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो। हाँ, लेकिन गेम को इंस्टॉल करने के बाद आगे आपने क्या करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो जब दोस्तों आप इस गेम को स्टार्ट करेंगे, चाहे वो पहली बार आप इस गेम को अपने फ़ोन में स्टार्ट कर रहे हो, चाहे आप बार बार, मतलब जितनी बार भी आप इस गेम को अपने फ़ोन में ओपन करेंगे, तो एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि जब भी आप इस गेम को ओपन करें, आपको उसके उससे पहले अपने फ़ोन का इंटरनेट बंद करना पड़ेगा। चाहे आप मोबाइल डाटा यूज़ करते हैं या फिर आप वाईफाई कनेक्शन यूज़ करते हैं, जो कुछ भी आप यूज़ कर रहे होंगे, आपको हर बार इस गेम को ओपन करने से पहले अपना जो मोबाइल का इंटरनेट कनेक्शन है वो बंद करना पड़ेगा। तो ये क्यों करना पड़ेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि भाई इस अगर आप ऐसा नहीं करेंगे और इंटरनेट को ऑन कर करके करे हुए ही आप अगर गेम को स्टार्ट कर लेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो बंद हो जाएगा और आप इस गेम को नहीं खेल पाएंगे। हालांकि उसका सोल्यूशन भी है मेरे पास। अगर किसी मेरे भाई से कोई ऐसी गलती हो जाती है कि भाई मैंने इंटरनेट कनेक्शन ऑन रख के ही गेम को स्टार्ट कर लिया, उसके बाद मेरे सामने ये दिक्कत आ रही है, तो मैं आप मुझे बता दो, तो वहाँ पर आकर आप मुझसे पूछ लीजिएगा। कहाँ पे आके, टेलीग्राम ग्रुप के अंदर आकर आप मुझसे पूछ लीजिएगा कि भाई इसका सोल्यूशन क्या है, तो वहीं पर मैं आपको बता दूंगा। वैसे तो आप भी आप समझदार होंगे तो आप खुद भी ये कर ही लेंगे। इसके अलावा दोस्तों अभी जब आप इस गेम को ओपन करेंगे पहली बार तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ये क्यों मैंने बोला, ये मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप इस गेम को पहली बार ओपन करेंगे तो आपके सामने जो गेम की लैंग्वेज है वो कुछ और ही लिखी हुई आएगी। मतलब कि वो इंग्लिश में नहीं बल्कि या फिर मुझे नहीं पता भी कौन सी लैंग्वेज होगी, वो चाइनीज़ है कि जैपनीज़ है, मतलब कि कोई अलग ही लैंग्वेज आपके सामने आएगी। तो उसको आपने चेंज कैसे करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो जब आप गेम को ओपन करेंगे तो आपके सामने राइट साइड में आपके फ़ोन की स्क्रीन में राइट साइड में नीचे की तरफ एक सेटिंग वाला आइकन बना हुआ दिख रहा होगा आपको गेम के अंदर ही, तो आपने उसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपके सामने जो सेटिंग सेकंड वाला ऑप्शन आ रहा होगा, दूसरे नंबर वाला, आपने उस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपने आपके सामने सारे के सारे ऑप्शंस आ जाएंगे लैंग्वेजेस के, तो आपने फर्स्ट वाली इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपकी लैंग्वेज सेट हो जाएगी। तो बस इतना छोटा सा काम आपने करना है गेम को स्टार्ट करने के बाद। तो दोस्तों अभी कुछ और मेरे आ, मुझे दिमाग में कुछ और तो आना ही रहा, मतलब कि और कुछ बचा ही नहीं है इस गेम के बारे में आपको कुछ बताने के लिए। बाकी रही अनलॉक करने वाली सारी चीज़ों की कि कैसे आपने अनलॉक करना है वो तो आप खुद भी आराम से कर ही पाएंगे अनलिमिटेड मनी की हेल्प से। और क्योंकि हर एक चीज़ के बारे में अगर मैं डिटेल में समझाने लग जाऊंगा तो वीडियो फिर बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, उसमें फिर मज़ा नहीं आएगा। तो दोस्तों हमेशा की तरह बस वीडियो को ख़त्म करने से पहले आपसे बस यही कहना चाहता हूं कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक के बटन को दबा के वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। बस वीडियो देख के मत जाया करो, वीडियो को देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब भी किया करो, मतलब एक बार सब्सक्राइब कर लो बस, बार बार करने की ज़रूरत तो होती ही नहीं है। सब्सक्राइब भी करो और साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन भी कर देना। उससे होगा ये कि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द और सबसे पहले मिल जाया करेगी। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।